Online Train Booking के सपोकुन टिटोरियल में खुशाम दीद इस टिटोरियल में हम सीखेंगे कि IRCTC पर एक टिकेट किस तरह चुनें सफर के लिए सेक्टर मुंतखब करना, ट्रेन और सफर की क्लास यानि जुम्रा मुंतखब करना, सारिफ की मालूमाद दरज करना और E-Ticket या I-Ticket लेने का फैसला करना मैं ये भी दिखाऊंगा कि पहली बार debit card किस तरह इस्तमाल करें और इसे online ticket खरीदने के लिए किस तरह इस्तमाल करें टिकेट खरीदते वक्त अदाईगी के लिए मंदर जजैल किसी मैं से एक की जरूरत होती है, बैंक का अकाउंट जिसके साथ ATM कार्ड हो, online transaction की सलाहियत के साथ bank account, credit card और internet connection के साथ computer, मैं मंदर जजैल मैं से कोई एक तरीका चिनूंगा, मेरे पास एक ICICI ATM कार्ड है, ये visa debit कार्ड भी है, लहाजा अब एक टिकेट खरीदते हैं, सारिट का नाम मैं kannan underscore mou type करूंगा, password, मैं यहाँ login करता हूँ, मानें कि मैं मुंबई जाना चाहता हूँ, लहाजा जैसे ही मैं चार करेक्टर टाइप करता हूँ, ये तजवीज बेश करता है, लहाजा मैं मुंबई Central चुनता हूँ, SURA मैं चार करेक्टर टाइप करता हूँ और इंतिजार करता हूँ, तो असल में मैं सूरत जाना चाहता हूँ, नोट करें मुंबै सेंटरल के लिए स्टेशन कोड BCT और सूरत के लिए ST है, मुस्तक्विल में मैं बराहिरास्त BCT और ST टाइप कर सकता हूँ, मसलन इसको हजफ करें और BCT टाइप करें, इसे ऐसा ही छोड़ दें, डेट में मैं 23 ड टिकेट के बारे मैं बात करूँगा, वो options क्या है, इन में क्या फरक है, मैं बाद में समझाऊंगा, अब मैं train name ढूंडता हूँ, मैं दाएं तरफ खिसकाता हूँ और देखता हूँ, मुझे बहुत सी trainे मिलती हैं, अब मैं font का size थोड़ा सा छोटा करता हूँ, ताके हम इन सब को आसानी से देख सकें, मानें कि मैं train number 12935 से जाना चाहता हूँ, लहाजा अब मैं second sitting 2S में ticket की दस्तिया भी देखता हूँ, मैं थोड़ा सा नीचे जाता हूँ, ये फौरी तोर पर बताता है कि ये waitlisted फहरिस्त में है, अगर्चि ये waitlisted में है, फिर भी मैं इसे book करना च चाहता हूँ, लहाजा मैं इस पर click करता हूँ, मुझे एक message मिलता है, the from station that I have selected does not exist on the route, choose one of these, माने कि मैं बांदरा terminus मुन्तखब करना चाहता हूँ, अब मैं इस पर जाता हूँ और book करता हूँ, अब नाम मैं कनन मदगलिया टाइप करता हूँ, age मैं 53, mail, birth preference मैं window seat चुनता हूँ, यहाँ senior citizen यानि बुजर्ग शहरियों के लिए button है, और मुझे एक message मिलता है कि passengers age should be 60 years or more, okay पर click करता हूँ, अगर मैं एक खातून senior शहरी हूँ, तो यह कहता है, passengers age should be 58 years or more, लहाजा senior शहरी माने जाने के लिए खवातीन की उम्र 58 और मर्द के लिए 60 साल है, senior शहरियों के लिए यहां रियायत है, लहाजा मैं वापस mail विंडो सीट पर जाता हूँ, मुझे इन सबसे परेशान नहीं होना चाहिए, मुझे बस यह image दाखिल करनी है, E-37745A, अब go पर क्लिक करता हूँ, यह तफसीलात फराहम करता है और बताता है कि कुल रकम 99 है, अब मुझे रकम अदा करनी है, make payment पर क्लिक करता हूँ, मेरे पास इन मेंसे कुछ भी हो सकता है, मैं एक credit card या net banking option, debit card, cash card वगएरा का भी इस्तमाल कर सकता हूँ, ज्यादा तर लोगों के लिए काबले रसाई बनाने के लिए मैं debit card के इस्तमाल का मुझाहरा कर रहा हूँ, मुझे इन मेंसे कोई एक मुंतखब करना है, बरकिस्मती से मेरे पास जो ICICI bank का card है, वो यहाँ दस्तियाब नहीं है, लेकिन ये कहता है आपका card अगर visa और master debit card है, तो यहाँ click करें, लहाजा मैं यहाँ click करता हूँ और मुझे message मिलता है, ICICI bank लिस्ट किया जाता है, अब मैं इसे बंद करता हूँ, मैं इन मेंसे एक चुनता हूँ, मैं visa master card चुनूंगा, तो card type visa है, मेरे पास जो ATM card है, मैं इसका number नहीं दिखाऊंगा, आपको 16 हिंसूं का number दर्ज करना है, जो आपके debit card पर है, और फिर credit card expiry, और फिर CVV number, जिसमें तीन अगद का number है, आपके card के पीछे, आखरी तीन digits, आपके दस्तखत के आगे, यह मालूमा दर्ज करने के बाद मुझे buy button दबाना है, मैं अभी यह करता हूँ, मुझे ICICI bank से यह message मिलता है, मुझे validity date, date of birth और ATM pin दर्ज करना है, इस card को online अदाईगी में register करने के लिए, मैं इसे थोड़ा बड़ा करता हूँ, जिससे आप देख सकें कि यह क्या है, मैं इन सब को दाखिल करूँगा, लेकिन मैं आपको नहीं दिखाऊँगा, जैसे ही मैं यह करता हूँ, मुझे यहां दिया हुआ एक message मिलता है, अब मैं एक 6 अदद का number दर्ज कर रहा हूँ, मुझे यह मुनासिब तरीके से मुन्तखब करना है, यह आसान होना चाहिए, जिससे मुझे याद रहे, लेकिन दूसरों के लिए इतना आसान भी नहीं होना चाहिए, मुझे यह दो बार टाइप करना है, इस बात का यकीन करने के लिए कि मैंने password मुनासिब और सही तरीके से बनाया है, यह टाइप करने में गलतियों को बचाएगा, याद रखें कि यह password आपको सिर्फ एक बार ही बनाना है, अब से आप अपने debit card के साथ इस password को इस्तमाल करेंगे, अब submit पर click करता हूँ, मुझे message मिलता है, congratulations, the ticket has been booked, Note करें, PNR नंबर के साथ, टिकेट के बारे में सारी मालूमाद भी दी गई है, जो हमें अपना सफर शुरू करने से पहले पता करने में मदद करेगा कि क्या हमारा wait listed ticket confirm यानि यकीनी हुआ है या नहीं, यहां हम IRCTC की तरफ से भेजा गया खुदकार automated email देख रहे हैं, यहां ticket की तफसीलात हैं, अगर आप चाहें तो इसका print ले सकते हैं, अब slide पर वापस जाते हैं, मैं अपनी slide पर वापस आ गया हूँ, आगे क्या करना है, आप इस ticket का print ले सकते हैं, आपके सफर से पहले wait listed ticket confirm होना चाहिए, wait listed ticket का print लेना काफी है, अब आपको दुबारा print नहीं लेना है, अगर ticket पहले ही confirm हो गया है, तो कोई मसला नहीं है, इस tutorial में मेरी तरफ से दिखाया गया तरीका क्या हमेशा एक जैसा ही है, अलग-अलग ATM कार्डूं के लिए कुछ मामूली तबदीलियां हो स सकती है, credit cards और online bank transaction के लिए तरीका यकसा है, लेकिन मजमूई तोर पर अमल तमाम तरीकों में यकसा होता है, काड या account की मालूमाद दर्ज करना, password दर्ज करना, कुछ में mobile phone पर भेजे गए आरधी code की जरूरत होती है, अगला सवाल ये है कि क्या e-ticket लेनी चाहिए या i-ticket? पहले हम e-ticket के साथ शुरू करते हैं, कोई भी शक्स ये बिलकुल आखरी वक्त पर भी खरीद सकता है, बस printer की या smartphone की जरूरत है और इसे खोने का भी कोई डर नहीं है, इसे खोने पर आप दुबारा print भी ले सकते ह सफर के वक्त identity proof यानि शिनाखत के सुबूत की जरूरत होती है, इसके बरक्स i-ticket आपको 50 रुपे के इवज कोरियर से भेजा जाएगा, डाग के जरिये वसूल करने के लिए आपके पास 2-3 दिन तक होने चाहिए, डाग के जरिये से तक्सीम कारी तमाम शहरूं और गाउं में दस्तियाब नहीं है, cancellation यानि मनसूखी सिर्फ टिकेट काउंटर पर ही हो सकती है, अगर आप एक i-ticket के साथ सफर कर रहे हैं तो आपको identity proof की कोई जरूरत नहीं है, identity proof यानि शिनाखती सुबूत क्या होता है, हुकूमत की तरफ से जारी किया गया तस्वीर के साथ fan card, election card driving license या passport ये इन में से कुछ भी हो सकता है, अब मैंने एक website खोली है जो बताती है कि आपकी तस्वीर के साथ इन में से किसी एक को साथ रखना है, अब अपनी slide पर वापस आते हैं, यहां रियाई की दाम दस्तियाब है, यहां एक मुफीद website दी गई है, अब इस website पर जाते है मैं slide पर वापस आ गया हूँ, senior शहरियों को तकरीबन 40% की छूट मिलती है, senior शहरी कौन होता है, एक मर्द जो 60 साल या इस से ज़्यादा हो, या एक औरत जो 58 साल या इस से ज़्यादा हो, किसी भी रियायत हासिल करने वाले शक्स को सफर के वक्त सुबूत की जरूरत होती ह सफर के वक्त क्या-क्या साथ रखना चाहिए, अगर आपने एक e-ticket बुक किया है, तो आपके ticket का कोई एक सुबूत, smartphone में e-copy या ticket का print out और एक identity card या i-ticket रखें, जैसा कि पहले बताया गया, i-ticket की सूरत में शिनाखती सुबूत की जरूरत नहीं होती है, मेरे पास आप पे लिए कुछ मुफीद तजावीज हैं, टिकेट पहले से बुक करें, अगर सफर के इमकानात कम हो, फिर भी बुक करवा लें, आप ticket cancel भी करा सकते हैं, अगर आप ticket cancel कराते हैं, तो आपको कुछ रुपे का नुकसान होगा, टिकेट नहोने से तो ये बहतर है, आखरी वक् राइट तेज चले तो बुक करें, आम तोर पर ये बीच दोपहर या रात को देर से तेज हो सकती है, अगर मुम्किन हो तो सुबा आट बजे से दस बजे तक ticket बुक न करें, अगले टिटोरियल में हम बात करेंगे कि IRCPC से बुक शुदा टिकटूं का इंतजाम किस तरह कर पर दस्तियाव वीडियो देखें, यह Spoken Tutorial Project का खुलासा करता है, अच्छी बैंड विडित न मिलने पर आप इसे डाउनलोड करके देख सकते हैं Spoken Tutorial Project टीम Spoken Tutorials का इस्तामाल करते हुए वर्क्शॉप्स चलाती है और ओनलाइन टेस्ट पास करने वालों को सनद देते हैं मजीद मालूमात के लिए हमसे राबिता करें Spoken Tutorial Project टॉक्ट एटीचर प्रोजेक्ट का हिस्सा है ये भारती हुकूमत के MHRD के ICT के जरिये कौमी खौंदगी मिशन की तरफ से हिमायत शुदा है इस मिशन पर मजीद मालूमात spoken-tutorial.org slash nmeict-intro पर दस्तियाब हैं अब ये टिटोरियल खतम होता है इस टिटोरियल का तरजमा और सदाबंदी मैंने यानि वजाहत अहमद ने की है आपका शुक्रिया